Hello engineers, welcome to the world of civil guru ji, the civil engineers training institute, मैं engineer शुबमनाख परे आपका स्वागत करता हूँ करना है खास तो चलो हमारे साथ करना है खास तो चलो हमारे साथ सिविल के बाद गुरु जी के साथ आज के इस वीडियो में हम ऐसे लाइसेंस के बारे में जानने वाले है जिसे प्राप करना बहुत ही असान है और इस लाइसेंस का उप्योग करके आप एक बिजनेस भी शुरू कर सकते हैं तो जल्दी से हमारे चैनल को सस्क्राइब कीजिए और बीना समय गवाए इस वीडियो को शुरू करते हैं जोस्तों अगर आपके पास सिविल इंजिनियर की डिग्री या फिर डिप्लोमा हैं तो आप नगर पंचायत या नगर पालिका इन जैसे एथॉरिटी के लिए सिविल इंजिनियर लाइसेंस बनवा सकते हैं आपके अगर किसी भी पर्सन को अपना खुद का घर बनाना है या दुकान का काम शुरू करना है या फिर किसी आपकी इंपर्टेंट है वह है आपकी ismission drawing तो दोस्तो अगर आपके पास नगर का या नगर पंचायत का ये license है तो as per requirement as as per the client requirement आप submission drawing बना सकते हैं और नगर पालिका या नगर पंचायत में submit कर सकते हैं दोस्तों अगर असान भार्षा में बताना है तो इसका यही मतलब है आपके client या customer और नगर पालिका इनके बीच आप एक technical medium बन जाते हैं इसके वाज़से नगर पालिका को as per bylaws एक satisfaction मिल जाता है और आपके client को construction की permission मिल जाती है अब इस license की power यहीं तक की सीमित नहीं है अगर आपके client को completion certificate चाहिए तो वो भी आप दे सकते हैं because of this license अगर किसी client को bank से loan लेना है अगर home loan लेना है तो उन्हें कुछ document submit करने होते हैं जैसे की construction estimate, construction submission drawing और भी कई तरह के document submit करने होते हैं तो अगर उन document में से जो estimate है वो भी आपको ही बनाना है आप वो बना के दे सकते हैं फिर बाद में submission drawing वो भी आप बना के दे सकते हैं और साथ ही साथ आप completion certificate भी दे सकते हैं। जी हाँ दोस्तों construction completion certificate भी आप दे सकते हैं। तो ये है इस license की power। अब दोस्तों पात करते हैं इस license को पाने के लिए आपकी जो education qualification है वो किस तरह की होनी चाहिए। देखिए एक चीज है आपकी degree complete होनी चाहिए या फिर आपका diploma complete होनी चाहिए। और रही बात experience की तो देखिए दोस्तों अगर आपके पास civil engineering की degree है तो आपके पास experience होना ज़रूरी नहीं है। आप as a fresher भी इस license को पा सकते हैं। लेकिन हाँ अगर आपके पास diploma है civil engineering का तो आपको कम से कम 3-5 साल का experience लगेगा building and planning का। तो चलिए अब देखते हैं इस license को submit के लिए कौन-कौन से document submit करने हैं और कहां submit करने हैं। अगर आप degree holder है या फिर civil engineering की degree है तो आपको provisional degree या फिर final degree कोई भी चलेगा दोनों में से। एक की zerox copy लगीगी और एक ID proof। ID proof में आप अधार card या फिर driving license भी यूज़ कर सकते हैं। अब बात करते हैं diploma holders की तो diploma holders को कम से कम 3-5 साल का experience certificate और diploma zerox copy ये सब document submit करना हैं with ID proof। और हाँ दोस्तो अगर आप as a diploma holder और as a degree holder apply कर रहे हैं तो आपको एक document commonly submit करना हैं। जो कि actually document नहीं है वो एक तरह का application होता हैं। आपको written application देना है नगर पालिका या नगर पंचायत को। आपका education कहां से हुआ हैं आपके document आप submit कर रहे हैं। ये सब आपको उस application में लिखना हैं और वो application नगर पालिका या नगर पंचायत में submit करना हैं। दोस्तो जो आपको written application submit करना है नगर पालिका में उसका एक format में आपको description में दे देता हूँ जिससे आपको help होगी और आप असानी से document submit कर सकते हैं अब देखते हैं ये documents हमें नगर पालिका में कहां पर submit करने हैं invert outward department ये एक ऐसा department है जहां पर नगर पालिका में सभी तरह के documents एक्सेप्ट की जाती है दोस्तो इस license के लिए आपको official first time fees देनी होती है फिर बाद में renewal के लिए हर साल ये fees paid करनी होती है exact amount of fees तो आपको नहीं बता सकता क्योंकि with time ये सब चीज़ चेंज होती रहती है जैसी कि मैं यहां की 36 गड़ की बात करूँ तो यहां पे आपको official fees एक लगता है approximately 1500 रुपे का तो जो fees है आपको नगर पाली का या नगर पंचायाद में पता चल जाएगी चलिए दोस्तों मैंने पूरा प्रयास किया है आपको आसान भासा में समझाने का किस तरह से हम इस license को पा सकते हैं थैंकि दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए अगर आपको वीडियो ये अच्छा लगा है तो आप अपनी दोस्तों के साथ share कीजिए, like कीजिए और हाँ हमारे चैनल को subscribe करना ना भूले इसी जोश और जुनुन के साथ बने रहेगा सिविल गुरुजी के साथ जै हिन जै भारत जै सिविल गुरुजी थैंकि दोस्तों